श्री गणेशाय नमो नमः। मित्रों, Anokha Sangam आज के पंचांग में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विषय में। आज के पंचांग में तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तृत जानकारी के साथ साथ आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त, अशुभ समय राहुकाल, आज के दिन और रात का चोघडिया और आने वाले दिनों के व्रत और त्योहारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है। आइए जानते हैं आज का शुभ पंचांग। आज हम जानेंगे 7 नवंबर 2024 गुरुवार का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग। आज विक्रम संवत 2081, शक संवत 1946, कली संवत 5126 चल रहा है। महाकार्तिक पक्ष शुक्ल पक्ष, ऋतु हेमंत, अयन दक्षिणायन, तिथि षष्ठी, नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा, कर्ण कोलव और तैतिल, योग रहेगा धृति। आज कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि बारह बजकर चौंतीस मिनट मध्यरात्रि तक रहने वाली है। तदुपरांत सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज के सूर्योदय का समय है छह बजकर सैंतीस मिनट सुबह, सूर्यास्त पांच बजकर बत्तीस मिनट शाम को होगा। आज चंद्रोदय ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट दोपहर को होने वाला है और चंद्रास्त दस बजकर नौ मिनट रात्रि को। आज चंद्रमा धनु राशि में विराजमान रहेंगे पांच बजकर चौवन मिनट शाम तक। इसके बाद मकर राशि में आ जाएंगे। आज सूर्य तुला राशि में विराजमान रहेंगे। आज का नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट रात्रि तक रहने वाला है। इसके बाद उत्तराषाढ़ा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आइए जानते हैं आज का नक्षत्र। जिन लोगों के नाम अक्षर भू, ध, फ और ढ से शुरू होते हैं वे लोग पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र वाले होते हैं। इनकी राशि होती है धनु राशि, राशि स्वामी गुरु। तत्व की बात करें तो अग्नि तत्व इनका रहता है। गण इनका रहता है मनुष्य, नाड़ी मध्य, नक्षत्र देवता जल और स्वभाव से उग्र होते हैं। आज का पहला कर्ण कोलव बारह बजकर इकतालीस मिनट दोपहर तक रहने वाला है। इसके बाद दूसरा कर्ण तैतिल बारह बजकर चौंतीस मिनट मध्य रात्रि तक रहेगा। आइए जानते हैं आज के कर्ण के बारे में। कोलव कर्ण में जन्म लेने वाले व्यक्ति मिलनसार व्यक्ति होते हैं। इस कर्ण में जन्म लेने वाले व्यक्ति सबसे प्रेमपूर्ण और स्नेह युक्त व्यवहार रखते हैं। इनके बहुत अधिक मित्र होते हैं और मित्रों से इन्हें समय समय पर अनुकूल सहयोग और लाभ भी मिलता रहता है। इस कर्ण के जातक बहुत ही स्वाभिमानी होते हैं।
ज्योतिष शास्त्र में माना जाता है कि तैतिल कर्ण में जन्म लेने वाले व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। इस कर्ण के जातक के पास काफी मात्रा में धन संपदा होती है। इनके जीवन में प्रेम का विशेष महत्व भी। ये सभी को स्नेह की दृष्टि से देखते हैं। इनके पास उत्तम प्रकार के मकान इत्यादि हो सकते हैं। आज का योग धृति नौ बजकर बावन मिनट सुबह तक रहेगा। इसके बाद शूल योग प्रारंभ हो जाएगा। आइए जानते हैं धृति योग के बारे में। किसी भवन एवं स्थान का शिलान्यास, भूमि पूजन या नींव पत्थर रखने के लिए इस योग को उत्तम कहा गया है। इस योग में रखा गया नींव पत्थर आजीवन सुख सुविधाएं देता है। अर्थात यदि रहने के लिए किसी घर का शिलान्यास इस योग में किया जाए तो इंसान उस घर में रहकर सब प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करता हुआ आनंदमय जीवन व्यतीत कर सकता है। आज का शुभ समय, आज का ब्रह्म मुहूर्त चार बजकर पचास मिनट सुबह से पांच बजकर बयालीस मिनट सुबह तक रहेगा। आज अभिजीत मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से बारह बजकर छब्बीस मिनट दोपहर तक रहेगा। विजय मुहूर्त एक बजकर पचपन मिनट दोपहर से दो बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाला है। आज के अन्य शुभ योगों में से अमृत कालम योग छह बजकर पचास मिनट सुबह से आठ बजकर उनतीस मिनट सुबह तक रहेगा। आज रवि योग का समय ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट दोपहर से छह बजकर अड़तीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहने वाला है। निश्चित मुहूर्त ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट मध्यरात्रि से बारह बजकर इकतीस मिनट मध्यरात्रि तक रहेगा। आज का अशुभ समय, आज का राहुकाल एक बजकर छब्बीस मिनट दोपहर से दो बजकर अड़तालीस मिनट दोपहर तक रहेगा। यमगंड काल का समय छह बजकर अड़तीस मिनट सुबह से सात बजकर उनसठ मिनट सुबह तक रहने वाला है। मित्रों, राहुकाल और यमगंड काल दोनों ही अशुभ समय है, इसलिए इन समय के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कार्य, मांगलिक कार्य और नए कार्य प्रारंभ नहीं करने चाहिए। दिशाशूल की बात करें तो आज दक्षिण दिशा में दिशाशूल है। आज के दिन किसी खास कार्य के लिए, किसी खास प्रयोजन के लिए दक्षिण दिशा में यात्रा न करें। यदि यात्रा करना अति आवश्यक हो तो जीरा और दही इन वस्तुओं का सेवन करके अपनी यात्रा प्रारंभ करें। आइए जानते हैं आज के दिन का चौघड़िया। आज शुभ समय छह बजकर सैंतीस मिनट सुबह से सात बजकर उनसठ मिनट सुबह तक रहेगा। चर समय दस बजकर बयालीस मिनट सुबह से बारह बजकर पांच मिनट दोपहर तक रहने वाला है। लाभ समय बारह बजकर पांच मिनट दोपहर से एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। अमृत समय एक बजकर छब्बीस मिनट दोपहर से दो बजकर अड़तालीस मिनट दोपहर तक रहेगा। शुभ समय की बात करें तो चार बजकर ग्यारह मिनट शाम से पांच बजकर बत्तीस मिनट शाम तक शुभ समय रहेगा।
आज रात्रि के चौघड़िए में अमृत समय पांच बजकर बत्तीस मिनट शाम से सात बजकर दस मिनट शाम तक होगा। चर समय सात बजकर दस मिनट शाम से आठ बजकर उनचास मिनट तक रहने वाला है। लाभ समय बारह बजकर पांच मिनट मध्य रात्रि से एक बजकर तैंतालीस मिनट अगले दिन सुबह तक होगा। शुभ समय तीन बजकर इक्कीस मिनट अगले दिन सुबह से पांच बजे तक रहने वाला है। अमृत समय पांच बजे अगले दिन सुबह से छह बजकर अड़तीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा। आइए जानते हैं नवंबर माह में आने वाले व्रत और त्योहारों के बारे में। छह तारीख बुधवार लाभ पंचमी, सात तारीख गुरुवार को छठ पूजा, नौ तारीख शनिवार गोपाष्टमी और मासिक दुर्गाष्टमी होने वाली है। दस तारीख रविवार को अक्षय नवमी, ग्यारह तारीख सोमवार को भीष्म पंचक प्रारंभ हो जाएंगे। बारह तारीख मंगलवार को देव उठनी अथवा देवोत्थानी एकादशी होगी। शुभ पंचांग आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक देखते रहें Anokha Sangam का पंचांग और इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपका वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।